क्या दोस्तों आप भी dhan app में ट्रेडिंग करना चाहते हो? क्या आप जानना चाहते हो कि dhan app में हम ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं? तो दोस्तों आज के वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि देखो आज के इस वीडियो में मैंने आपको पूरी डिटेल में बताया है कि आप dhan app में ट्रेडिंग कैसे कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। अब देखो जब भी आप dhan app में अकाउंट बनाते हो ना, तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर नीचे आपको मनी का ऑप्शन मिलता है, इस पर आना है और यहाँ पर आपको ऐड मनी बोलेगा। तो आप जितना भी पैसा ऐड करना चाहते हो ना, सबसे पहले यहाँ पर एंटर करेंगे और टॉप अप फंड के ऊपर क्लिक करके आपको यहाँ पर सबसे पहले फंड ऐड करना पड़ता है। तो मैंने यहाँ पर फंड ऐड कर दिया है, तो बैक आ जाएंगे। यहाँ पर आपको होम स्क्रीन पे आ जाना है। होम स्क्रीन पे आओगे तो यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको इंडेक्स देखने को मिलेंगे, जिसमें Nifty fifty, bank Nifty, fin Nifty, ये सारे इंडेक्स आपको यहाँ पर नीचे देखने को मिलेंगे। लेकिन दोस्तों आप किसी स्टॉक में ट्रेडिंग करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर वॉच लिस्ट का ऑप्शन मिलता है, इस पर आना है। और आप लोग यहाँ पर फर्स्ट वॉच लिस्ट पे आओगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर Bajaj finance, Maruti Suzuki, Tata motor और बाकी यहाँ पर स्टॉक आ चुके हैं। तो आप जिस भी स्टॉक में ट्रेड करना चाहते हो ना, उस स्टॉक को सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन हम यहाँ पर इंडेक्स में ट्रेडिंग करने वाले हैं तो इंडेक्स के ऊपर क्लिक करेंगे। अब देखो दोस्तों आप यहाँ पर से जो भी इंडेक्स में ट्रेडिंग करना चाहते हो ना, कर सकते हो। लेकिन मैं आपको यहाँ पर बैंक निफ्टी में ट्रेडिंग कैसे करते वो बताऊंगा। तो नीचे आएंगे सबसे पहले, यहाँ पर आपको बैंक निफ्टी मिलेगा। तो बैंक निफ्टी में हम ट्रेडिंग करेंगे। बैंक निफ्टी के ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन हो जाएगा। तो ये अच्छे से ओपन करेंगे। यहाँ पर चार्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके तो देख सकते हैं यहाँ पर बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन हो चुका है। और यहाँ पर आपको एक मज़ेदार फीचर मैं आपको बताता हूँ। अब देखो ऊपर आपको प्लस का आइकॉन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से दूसरा इंडेक्स भी ऐड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स है, इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर मैंने निफ्टी फिफ्टी का भी इंडेक्स ऐड कर लिया है। तो आप यहाँ पर से दोनों इंडेक्स देख सकते हो। तो मैं यहाँ पर बैंक निफ्टी पे आ जाता हूँ। अब देखो यहाँ पर से अगर आपको लगता है कि बैंक निफ्टी का जो इंडेक्स है वो ऊपर की साइड में जाने वाला है तो आपको यहाँ पर कॉल लेना पड़ता है। और आपको लगता है कि ये जो इंडेक्स है वो नीचे जाने वाला है तो आपको यहाँ पर पुट लेना पड़ता है। तो चलिए मैं सबसे पहला ट्रेड यहाँ पर लेके दिखाता हूँ। यहाँ पर कट कर देंगे सबसे पहले, और उसके बाद ऊपर की साइड में आपको ऑप्शन चेन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आपको कॉल के ऑप्शन मिलेंगे और इस साइड में आपको पुट के ऑप्शन मिलेंगे। जब भी मार्केट ऊपर जाएगा तो आपको कॉल के ऑप्शन परचेस करने पड़ते हैं, और जब भी मार्केट नीचे गिरेगा तो आपको यहाँ पर पुट के ऑप्शन परचेस करने पड़ते हैं। और देखो ये जो बीच में अमाउंट है ना, इसके ऊपर जो भी कॉल आते हैं वो इन द मनी वाले कॉल होते हैं, और इस अमाउंट के नीचे जो भी कॉल आते हैं ना वो आउट ऑफ द मनी वाले कॉल होते हैं। उसी तरह से इस अमाउंट के नीचे जो भी पुट आते हैं ना वो इन द मनी वाले पुट होते हैं, और ये ऊपर वाले जो भी पुट है ना वो आउट ऑफ द मनी वाले पुट होते हैं। तो आपको जब भी ट्रेड करना है ना तो आपको इन द मनी वाला कॉल लेना है या फिर इन द मनी वाला पुट लेना है। अब समझो मुझे लगता है मार्केट और ऊपर जाने वाला है, तो मैं यहाँ पर इन द मनी वाला कॉल लूँगा। तो इन द मनी वाला कॉल में कौन सा कॉल लूँगा, इन दोनों कॉल में से कोई तो एक कॉल लूँगा। तो मैं क्या करता हूँ, ये वाला कॉल लेना, इसके ऊपर क्लिक करूँगा।
अब देखो आपको यहाँ पर चार्ट का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो आपका चार्ट यहाँ पर ओपन हो जाएगा कॉल का। अब यहाँ पर आपको बैंक निफ्टी पे आना है और चेक करना है कि बैंक निफ्टी क्या कर रहा है। अब मुझे तो क्लियरली दिख रहा है कि बैंक निफ्टी ऊपर जा रहा है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर कॉल के ऑप्शन पे आऊँगा और ये हमारा कॉल है ऊपर जाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे आपको बाई का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ट्रेडिंग बोलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लॉट परचेस करना पड़ता है और एक लॉट में पंद्रह क्वांटिटी आती है। तो अगर आपको दो लॉट परचेस करने हैं तो यहाँ पर प्लस के आइकॉन पे क्लिक के दो कर देंगे तो देख सकते हो यहाँ पर तीस क्वांटिटी हमें शो कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, एक ही लॉट परचेस करके दिखाएंगे, यहाँ पर माइनस करेंगे और यहाँ पर साइड में आपको देखने को मिलेगा मार्केट प्राइस। तो आप यहाँ पर लिमिट प्राइस में लेना चाहते हो तो नीचे लिमिट का भी ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके अपना प्राइस यहाँ पर सेट कर सकते हो। जैसे कि ऊपर देख सकते हो एक सौ चौंतीस रुपये का कॉल चालू है ये। अगर आप लेना चाहते हो एक सौ तीस में तो एक सौ तीस डालेंगे यहाँ पर और आप वेट करेंगे, जब भी एक सौ तीस का अमाउंट टच करेगा तो आपका ऑर्डर यहाँ पर प्लेस हो जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पर मार्केट प्राइस में ही लूँगा, तो क्या करता हूँ, यहाँ पर मार्केट सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो मुझे कितने में गिर रहा है, दो हज़ार रुपये के लगभग मुझे अमाउंट देना पड़ रहा है। तो आपको नीचे बाई का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ऑर्डर प्लेस हो चुका है। तो ऊपर आपको पोजीशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आना है और आप लोग देख सकते हैं ये जो है ना, ये करंट पोजीशन हमारी चालू है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो इस कॉल के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर ऊपर स्टॉप लॉस का ऑप्शन है। तो आपको सबसे पहले देखना है कि आपने ये जो कॉल है ना कितने में बाय किया है। तो मैंने यहाँ पर एक सौ पैंतीस रुपये में बाय किया था और मैं इसके ऊपर स्टॉप लॉस लगाना चाहता हूँ। अब दोस्तों स्टॉप लॉस लगाने से पहले अगर आप इस ट्रेड से निकलना चाहते हो तो नीचे आपको एग्जिट पोजीशन का भी ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पोजीशन से निकल सकते हो। तो अगर आपको डायरेक्ट पोजीशन कट करनी है तो एग्जिट पोजीशन पे क्लिक करके निकल जाना, लेकिन आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो ऊपर आपको स्टॉप लॉस का ऑप्शन मिलता है ये वाला, तो यहाँ पर आपको ऐड के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो लिमिट प्राइस बोल रहा है और टारगेट प्राइस बोल रहा है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो प्राइस है ना इनको आपको इरेज कर देना है। सबसे पहले इरेज कर देंगे। इरेज करने के बाद यहाँ पर आपको अपना स्टॉप लॉस का अमाउंट डाल देना है। अब समझो मैं यहाँ पर एक सौ बीस का स्टॉप लॉस लगाना चाहता हूँ तो एक सौ बीस डाल दूंगा और नीचे भी आपको क्या करना है, एक सौ बीस रुपये ही डालना है और यहाँ पर आपको पॉइंट डालना है और जीरो फाइव डाल देंगे, ठीक है। तो आपका यहाँ पर एक सौ बीस रुपये जब भी अमाउंट आएगा ना वो, तो यहाँ पर स्टॉप लॉस एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो आपको सिंपल से सेल के ऊपर क्लिक करना है। सेल के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस लग चुका है। तो क्या करेंगे, फिर से पोजीशन पे आएंगे और आप लोग यहाँ पर देखोगे तो हमारा एक सौ बीस रुपये का स्टॉप लॉस लग चुका है। लेकिन अब जो अमाउंट है ना वो यहाँ पर प्रॉफिट में आ चुके हैं हम। अब हम थोड़ा वेट करते हैं और उसके बाद हम क्या करेंगे, हमारे स्टॉप लॉस को ट्रेल कर। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देखोगे तो हमारा जो स्टॉप लॉस है ना वो हिट हो चुका है। तो बैक आके दिखाता हूँ आपको, देख सकते हो हमने ये वाला पोजीशन बनाया था जिसमें हमें दो सौ पच्चीस रुपये का लॉस हुआ है, तो हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पर हिट हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से बताया है कि आप यहाँ पर ट्रेडिंग कैसे कर सकते हो।